Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम लाभ हानि के क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु को आठ सौ रुपये में खरीदकर नौ सौ रुपये में बेच दी तो लाभ का प्रतिशत बताइए। कोई वस्तु हमने आठ सौ रुपये में खरीद कर और नौ सौ रुपये में बेच दी, आठ सौ की चीज को नौ सौ रुपये में बेच दिया तो सौ रुपये का फायदा हो गया। सौ रुपये का फायदा हो गया, कितने पर हुआ? आठ सौ पर हुआ। यानी कि जो भी फायदा या नुकसान होता है वो क्रय मूल्य पर ही होता है। ये हमारा कॉस्ट प्राइस है और ये हमारा सेलिंग प्राइस है, ठीक है। जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा वो कॉस्ट प्राइस पर ही होगा। और प्रतिशत के लिए क्या कर देना है, सौ से गुना कर देना है। बस प्रश्न यही खत्म हो गया। देखिए दो जीरो से यहाँ पे आपके ये दो जीरो कट गए, आठ से कटाऊंगा मैं इसको तो आठ एक का आठ कटेगा, ठीक है, दो बचेगा बीस, आठ दूने का सोलह, बीस में से सोलह कट गया, चार बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव चालीस हो जाएगा, आठ पंजे चालीस, यानी कि बारह दशमलव पांच परसेंट का उसको लाभ हो जाएगा। बारह दशमलव पांच परसेंट यानी कि सी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। सभी को क्लियर है? चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना है, बयासी सौ, आठ हजार दो सौ रुपये था, तो बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितने में बेचना चाहिए, कितने बेचना चाहिए, यानी कि सेलिंग प्राइस पूछ रहा है। देखिए कॉस्ट प्राइस अपने आप में कितना होता है, अपने आप में होता है हंड्रेड, ठीक है। और हमें क्या करना है, उसको बीस परसेंट के लाभ पर बेचना है। तो सौ की चीज को हम एक सौ बीस में बेचेंगे तभी तो बीस परसेंट का लाभ होगा। अब देखिए कॉस्ट प्राइस यहां हमने सौ मान लिया, जबकि रियल में कॉस्ट प्राइस है कितना, आठ हजार दो सौ है रियल में। तो सौ से कितने गुना पर है, आप कहेंगे सर बयासी गुना पर है, ठीक है। जब कॉस्ट प्राइस बयासी गुना है तो आपका जो सेलिंग प्राइस है वो भी बयासी गुना हो जाएगा। तो क्या करना है, एक सौ बीस का बयासी गुना करना है, ये जीरो आ जाएगा लास्ट में, बारह दुनिया का चौबीस का चार, कैरी का दो, ठीक है, बारह का गुना आठ में कर देंगे, ठीक है, बारह का गुना आठ में कर देंगे, बारह अट्ठे छियानवे, और कैरी का दो उसमें लगा देंगे तो अठानवे, कितना हो जाएगा अठानवे। ये हो गया नौ हजार आठ सौ चालीस। तो उसे कितने में बेचना होगा, नौ हजार आठ सौ चालीस में बेचना होगा। नौ हजार आठ सौ चालीस यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। सभी को समझ में आ गया। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को ग्यारह सौ नब्बे रुपए में बेचने पर तीस परसेंट हानि होती है तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा। क्रय मूल्य पूछ रहा है। देखिए कोई भी वस्तु हो उसका क्रय मूल्य अपने आप में सौ परसेंट होता है, उसका जो क्रय मूल्य होता है अपने आप में सौ परसेंट होता है, कोई भी वस्तु हो। उसे क्या करना है, वो तीस परसेंट की हानि होती है जब वो ग्यारह सौ नब्बे में बेच रहा है, यानी कि वो तीस परसेंट की हानि पर बेचता है।
ठीक है, तीस परसेंट की हानि पर बेच रहा है। सौ परसेंट की चीज को वो तीस परसेंट की हानि बेच रहा है, इसका मतलब वो कितने बेच रहा है, सत्तर परसेंट में बेच रहा है। वो जो दाम ले रहा है वो सत्तर परसेंट का ले रहा है और दाम कितना ले रहा है, ग्यारह सौ नब्बे रुपए ले रहा है। यानी कि सत्तर परसेंट की वैल्यू ग्यारह सौ नब्बे है। हमसे पूछ रखे रहे मूल्य यानी पूरे सौ परसेंट का मान, तो कैसे निकालेंगे, इस ग्यारह सौ नब्बे में इस सत्तर से डिवाइड कर देंगे, सौ परसेंट का मान निकालने के लिए सौ से गुना कर देंगे। ठीक है, जीरो से कट गया जीरो। अब देखिए दस में गुना हो जाएगा ग्यारह सौ नब्बे का, ठीक है, तो ये एक जीरो यहां बढ़ जाएगा और डिवाइड कितने से करना है, सात से करना है, कर दो भाई, सात एक कम सात, ठीक है, चार बचेगा उनचास, सात सत्ते उनचास हो गया और दो जीरो ये आ जाएंगे बाद में, तो सत्रह सौ रुपये आपका क्रय मूल्य हो गया। क्रय मूल्य आपसे पूछा गया था तो क्रय मूल्य कितना है भाई, सत्रह सौ रुपये है, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु को पंद्रह परसेंट हानि पर बेचने से पच्चीस सौ पचास रुपये प्राप्त होते हैं, तो बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितने में बेचना होगा। देखिए कोई वस्तु का कॉस्ट प्राइस है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस क्या होता है अपने आप में सौ, ठीक है, वो बेच रहा है, सेलिंग प्राइस आपका फर्स्ट दिया गया, सेलिंग प्राइस फर्स्ट, यानी कि पंद्रह परसेंट की हानि पर बेच रहा है, यानी कि सौ की चीज को वो पंद्रह की हानि पर बेचेगा तो पिचासी परसेंट में बेचेगा, पिचासी का दाम लेगा वो, ठीक है। फिर क्या कह रहा है उसने कि प्राप्त होते हैं बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए, बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है, यानी कि सौ की चीज पर बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है, तो ये सेलिंग प्राइस टू हो जाएगा। बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए कितने बेचना होगा, तो सेलिंग प्राइस टू होगा, कितने बेचना होगा भाई, बीस परसेंट का लाभ कैसे प्राप्त होगा, जब सौ की चीज को एक सौ बीस में बेचेंगे तभी तो प्राप्त होगा। अब देखिए हमारे पास पंद्रह परसेंट की हानि हो रही है, ठीक है, और हमें पच्चीस सौ पचास रुपये प्राप्त होते हैं पच्चीस पंद्रह की हानि के बाद, यानी कि पंद्रह की हानि होगी तो हम पिचासी में बेचेंगे, पिचासी में तो बेचेंगे, और रुपए में कितने में, पच्चीस सौ पचास। अब ये देख लीजिए कि पिचासी से पच्चीस सौ पचास कितने गुना है, आप बोलेंगे सर तीस गुना है। कितने गुना है, तीस गुना। जब सेलिंग प्राइस फर्स्ट वाला तीस गुना है तो कॉस्ट प्राइस वन भी आपका कितना हो जाएगा, तीस गुना, तो सौ का तीस गुना कर दो तीन हजार। और सेलिंग प्राइस टू है, इसको भी क्या करेंगे आप, तीस गुना कर देंगे, ठीक है। एक सौ बीस का तीस गुना कितना हो जाएगा भैया, छत्तीस सौ। आपसे पूछ रहा होगा कि एक सौ बीस में लाभ प्राप्त करने के लिए कितने बेचना होगा भाई, कितने बेचना होगा एक सौ बीस में, छत्तीस सौ में बेचना होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को छह सौ तीस रुपए में बेचने पर दस परसेंट हानि होती है, ठीक है। देखिए कोई भी वस्तु का हमारा कॉस्ट प्राइस है वो अपने आप में क्या रहता है, हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद आ जाओ सेलिंग प्राइस फर्स्ट पे, सेलिंग प्राइस ये फर्स्ट हो गया, क्योंकि दस परसेंट की हानि पर बेच रहा है, सौ की चीज को दस की हानि पे बेचेगा यानी कि नब्बे परसेंट में बेचेगा, ठीक है। और रियल में कितने बेच रहा है वो नौ सौ दस रुपए में बेच रहा है, यानी कि नब्बे परसेंट की वैल्यू कितने के बराबर है आपकी, 630 के बराबर है। 630 क्योंकि यहां दिया गया कि किसी वस्तु को हम 630 रुपए में बेच रहे हैं तो 10% की हानि होती है, यानी कि 10% की हानि पर 630 में बेच रहे हैं। अब 900 से ये 90 से 630 कितने गुना पर है? आप बोलेंगे सर 7 गुना, क्योंकि नौ सत्तर तिरसठ और 0 से 0। जब ये 7 गुना है तो इसको भी कर दो 7 गुना, कितना हो जाएगा? 700 हो जाएगा। ठीक है, अब आपसे उसने कहा है कि 910 रुपए में बेचने के लिए, 910 रुपए में बेचने पर कितने प्रतिशत लाभ या हानि होगा, यानी कि सेलिंग प्राइस टू पूछा उसने, सेलिंग प्राइस टू पूछ रहा है वो। ठीक है, कितने बेचेगा, उसने वैल्यू दे दी 910 रुपए की। ठीक है, 910 की वैल्यू दे दी, कितने गुना होगा भाई? ये भी 7 गुना होगा, जब ये 7 गुना, ये 7 गुना, तो ये 7 गुना। ठीक है, कितने का 7 गुना 91 होता है? आप जानते हैं कि 13 का मल्टीप्लाई 7 से करेंगे तो 91 और 0 से 0, यानी कि 130। 130 का मतलब क्या है कि 100 की चीज को 130 में बेचेंगे तो कितने का प्रॉफिट होगा भाई? 30% का प्रॉफिट होगा, 30% का लाभ। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही, 30% का यहां पे लाभ हो जाएगा। क्लियर सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को 20% हानि की अपेक्षा 20% लाभ पर बेचने से 270 रुपए अधिक मिलते हैं तो उसका क्रय मूल्य क्या है? देखिए क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस अपने आप में होता है 100। ठीक है, selling price, selling price first का मतलब है कि 20% हानि, यानी कि 100 की चीज पर 20% हानि की बात कह दी उसने। 20% हानि की अपेक्षा वो 20% लाभ पर बेच रहा है, यानी कि सेलिंग प्राइस टू कितना है, 20% लाभ पर बेचेगा तो 120 हो जाएगा। बेचना था 80 में, यानी कि 20% की हानि में, लेकिन वो बेच रहा है 20% के लाभ पर। अब देखिए 80 से 120 कितना अधिक है? आप बोलेंगे सर 40 अधिक है। और रुपए कितने अधिक मिल रहे हैं? 270 रुपए अधिक मिलते हैं। यहाँ पे तो 40 अधिक मिल रहा है, रुपए में 270 अधिक मिल रहे हैं, तो 40 की वैल्यू 270 के बराबर, और हमको निकालनी है 100 की वैल्यू, यानी कि 100% का माल क्रय मूल्य पूछा है, तो कैसे निकालेंगे? इस 270 में 40 से डिवाइड कर देंगे, 100% का मान निकालने के लिए 100 से गुना कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए कटा दे, कटाएंगे तो ये कितनी बार में कटेगा? देखिए यहाँ पे पहले मैं कटा देता हूं, 0 से 0 कट गया, 0 से 0 कट गया, 4 से कटा दूंगा 100 को 25 बार में जाएगा, 25 का गुना 7 से करो तो 175, 175 का 5, कैरी का 17, 25 दूने का 50 और कैरी का 17 जोड़ देंगे तो 67, 675 आपका सही जवाब हो गया, जो कि पहले ही ऑप्शन में। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को 10% लाभ की अपेक्षा 25% लाभ पर बेचने से 105 रुपए अधिक मिलते हैं तो उसका क्रय मूल्य क्या है? देखिए क्रय मूल्य अपने आप में कितना होता है भाई? 100, ये आपको बता चुके हैं। सेलिंग प्राइस फर्स्ट कितना? 10% के लाभ पर, यानी कि 100 की चीज को 10 के लाभ पर बेचेंगे तो 110 में। लेकिन उसने बोला कि 110 की अपेक्षा सेलिंग प्राइस टू उसने रखा कि 25% लाभ पर, यानी कि 100 की चीज को 25% के लाभ पर बेचेंगे, इसका मतलब 125 में। अब देखिए पहले बेचना था 110 में, अब बेच रहे हैं 125 में, तो कितना अधिक में बेच रहे हैं, कितना अधिक में बेचना है भाई, 15 अधिक में। और रुपए में कितना अधिक मिल रहा है हमको, 105 अधिक मिल रहा है, यानी कि 15 की वैल्यू 105 के बराबर, 15 की वैल्यू 105 के बराबर हमको निकालनी है 100 की वैल्यू, यानी कि क्रय मूल्य 100 के बराबर होता है। तो देखिए इस क्या करेंगे, इस 105 में 15 से डिवाइड कर देंगे, 100 का मान निकालने के लिए 100 से गुना, 15 से कटा दो, पंद्रह छिक्के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, यानी कि 7 बार में 105 कट गया, और 7 का गुना 100 से कर दो तो ये हो जाएगा 700, यानी कि 100% का मान 700 निकल के आ गया। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, राम ने किसी वस्तु को 10% लाभ पर हरि को, हरि ने 20% हानि पर सोहन को बेच दी। यदि सोहन ने उसको 8,800 रुपए दिए हों तो राम ने वह वस्तु कितने में खरीदी थी? अच्छा क्वेश्चन है, होमवर्क के लिए दे रहा हूं, होमवर्क के लिए दे रहा हूं। अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको होमवर्क के लिए इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मैंने पहले ये क्वेश्चन करा दिए हैं, इसलिए होमवर्क के लिए मिल रहा है, आपसे हो जाना चाहिए, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं है। तो वीडियो में आज मैं इतना ही, आप इसका आंसर हमें कमेंट करके बताइएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।